नुस्कार शाथियो आज कल जो लंपी या लिंपी नामक बिमारी पस्वों में फैली हुई है यह एक संक्रामक रोग वैविशानोजनित बिमारी है अमूमन यह बिमारी गोवण चीवे महिस स्वां पस्वों फाई जाती है याई इनके गाइवे भैसों में इस रोग का संचर मित पस्वों में हलका बुखार आ जाता है और कुछ समय के बाद पस्व के गड़े वे पूरे सिरीर में गठे वराती हैं साथ यो सही समय पर उचित उपचार वह देखवाल नहीं होने के कारण बारी संख्या में इस बिमारी से ग्रिशित पस्वों की मर्ति हो रही है राजस्थान पंजाब मध्यपरदेश उत्रपरदेश समेत उत्रभारत के कई राज्यों में लंपी वायरेस की बिमारी ने बैंकर तबाई मसाई हुई है और यहां तक तो कई राज्यों में विशेश एडवाईजरी भी जारी हुई है अगर आपके घर या आसपास किसी पसु में इस बिमारी के लक्षन दिखाई दें जिसमें मुख्य रूप से मुझ से लार गिरना पसु का खाना पिना छोड़ देना पसु का लगातार खड़े या बैठे रहना पसु की आँखों से लगातार पानी गिरना और आखरी में प पस्वों की लंपी विमारी के सुल नों से पहल साथ ही मारी टवचा पर हुई गाट्टों या गांव का उपचार विशानों को दूर करने कि युप विदिक दूनी के बारे में बताऊंगा तो चलिए बिनादेरी की वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं पसो में लिंपी विमारी के संकर्मन से पहले की रोग थाम वे संकर्मन के बाद के उपचारों की विदी के बारे में साथ यो लिम्पी संकर्मन होने से पहले अगर आप पसू में कुछ बदलाव देखते हैं और सोचते हैं पसू में यह रोग हो सकता है तो इसके दो उपाए हैं पहले उपाए के लिए आवला अस्वगंदा गिलो या मुलेठी में से किसी एक सामगरी को 20 ग्राम की मातरा में लेकर कूट ले और एक गुड की पेड़ी में मिलाकर सुबह शाम पसू को खिलाएं दूसरे उपाए के लिए एक मुठी तुल्शी के पत्ते दाल चिन्नी वे सोट पांच पांच ग्राम वे दस नग काली मिर्च को गुड की पेड़ी में मिलाकर सुबह शाम पसू को खिलाएं साथियों इन में से एक या दोनों उपायों का प्रियोग करें इस से पसू की अंदरूमनी संकर्मन तो दूर होगा ही साथ में पसू की रोगों से लड़ने की चमता में भी इजाफ़ा होगा साथियों अगर आपके पसू को लंपी वारिष का संकर्म हो जाता है तो एक एक मुठी नीम वै तुल्सी के पत्ते दस नग लसून की कली दस नग लोंग वै दस ग्राम जीरा पंदरा ग्राम हल्दी पावडर दो प्याज पांच पान के पत्ते लेकर कूट लें और इस कुटी हुई लोई को छोटी गुड की पेड़ी में मिलाकर सुवे शाम पसूख खिलाएं इसका असर तीन से पांच दिन में सामने आ जाएगा लेकिन आप दस से पंदरा दिन लगाता रिया प्रिकरिया जारी रखें साथ यो इस दोरान बनी गाठों में गाव हो जाते हैं उनके लिए आप एक एक मुठी नीम तुल्शी वे मेंदी के पत्ते लें लैसुन की 10 कली वे 10 ग्राम हल्दी लेकर 500 ग्राम नारियल तेल में मिलाकर कुछ देर हलकी आथ पर पकाएं वे ठंडा होने दे अब इस लेप को हलके आतों से गाय के सभी जख्मों पर थोड़ा-थोड़ा करके लगाएं यह लेप गाय के जख्मों पर लगाने से पहले गा और पसूव के गाउं को दोएं या हलके आतों से मले फिर साब पानी से दो दे इससे पसूव के बारी गाउं का इनफेक्शन दूर होगा इस दोरान विशानों जनित संकर्मन को रोकने के लिए आप आयरुवेदिक दूनी का प्रियोग सुबह शाम करें इसके लिए आप द कीम के पत्वयलोबान लेंगे साथ में 2-5yani मातरा में गनदक लेंगे इन सबी सामगरी को लेंकर इमाम दस्ते में कूट कर रखलें अब ज़ले हुए गलोबर के कंड़े को लेकर इस सामगरी की थोड़ीशी मात्रा डालकर दूनी करें द्यान रहे यह दुनी गाय के नथुनों वे थनों के आसपास में जरूर हो इससे पसू के बाड़े में जितने भी विशानों होंगे दूर हो जाएंगे उमूर करता हूं आप इस जानकारी का पूरा लाव उठाएंगे वे इस वीडियो को ज़्ड़ाजादा शेयर करके पुन्य के भागीदार बनेंगे वीडियो वे रोग से समदित किसी परकार की संका ओने पर कॉमेंट करें इसी परकार की जंड कल्यानकारी जानकारियों के लिए वीडियो को लाइक करें वज चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले स्वास्त वर्दक वीडियो आप तक नोटिफिकेशन के जरी पहुंच सकें मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही किसी खास जानकारी के साथ तब तक जय हिंद जय गव माता